भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच Adelaide ओवल में Day-Night Test खेला जाना है, जिसके लिए भारत ने अपनी फाइनल 11 का ऐलान कर दिया है। लेकिन इस टीम के ऐलान के साथ ही ऐसे सवाल उठने लगे हैं कि आखिर क्यों इस टीम में गिल या राहुल की जगह Prithvi Shaw को चुना गया, जबकि Rishabh Pant की जगह Wriddhiman Saha को चुन लिया गया। वहीं स्पिन बॉलिंग में क्या रविचंद्रन अश्विन सही ऑप्शन है? Virat Kohli और टीम मैनेजमेंट का फैसला सही है या नहीं, इसका पता तो मैच के बाद ही चलेगा। लेकिन हम आपको टीम में शामिल किए गए और उनकी जगह इस्तेमाल किए जा सकते खिलाड़ियों के आंकड़े दिखाते हैं और समझाते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले बात ओपनिंग की। भारतीय टीम ने पहले टेस्ट के लिए Mayank Agarwal और Prithvi Shaw को चुना है। मयंक को लेकर कोई शक नहीं था, क्योंकि मयंक ने साल 2018 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ डेब्यू किया था और तब से वो बेहतरीन फॉर्म में है। मयंक ने अब तक 11 टेस्ट मैचों में सत्तावन की औसत से नौ सौ चौहत्तर रन बनाए हैं। मयंक के अलावा पृथ्वी को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं। दिग्गज सुनील गावस्कर से लेकर एलन बॉर्डर तक का मानना था कि ओपनिंग में शुभमन गिल को आजमाना चाहिए था, लेकिन भारत ने शुभमन की जगह पृथ्वी पर भरोसा दिखाया। पृथ्वी ने साल 2018 में भारत के लिए डेब्यू किया था। तब वो सचिन के बाद सबसे कम उम्र में डेब्यू करते हुए शतक बनाने वाले बल्लेबाज बने थे। वेस्टइंडीज के खिलाफ डेब्यू सीरीज में उन्होंने एक शतक, एक अर्धशतक और not out तैंतीस रनों की पारी खेली। लेकिन इसके बाद डोपिंग के आरोप में उन पर एक साल का बैन लग गया। एक साल बाद वापसी करते हुए साल 2020 की शुरुआत में ही उन्होंने न्यूजीलैंड में मुकाबले खेले। भारत के वेलिंगटन और क्राइस्टचर्च में वो सिर्फ एक ही अर्धशतक बना पाए थे। उसके बाद आईपीएल में भी उनका बल्ला खामोश था और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ प्रैक्टिस मैच में भी वो बड़ी पारी नहीं खेल पाए। मयंक और पृथ्वी की जोड़ी ने अब तक सिर्फ दो मैचों में ही भारत के लिए ओपन किया है, जिसमें उनका बेस्ट 30 रन का रहा है। तो विकल्प क्या है? मयंक के साथ पृथ्वी के अलावा शुभमन गिल और KL Rahul को आजमाया जा सकता था। ऑस्ट्रेलिया में प्रैक्टिस मैच में शानदार बैटिंग और आईपीएल फॉर्म में भी शुभमन आगे हैं। शुभमन को अभी टेस्ट में अपना डेब्यू करना है। वहीं दूसरा विकल्प थे KL Rahul. पृथ्वी की जगह केएल को भी टीम में मौका दिया जा सकता था। केएल कमाल की फॉर्म में है और रोहित शर्मा के न होने पर केएल टीम के ओपनर बन सकते थे। हालांकि केएल का रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया में अच्छा नहीं है। उन्होंने यहां पर पांच मैचों में सिर्फ एक सौ सत्तासी रन बनाए हैं। अब बात ओपनिंग की बात करते हैं विकेट कीपर्स की। भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया दौरे पर दो स्पेशलिस्ट विकेट कीपर्स के साथ पहुंची है। नंबर एक Wriddhiman Saha और नंबर दो Rishabh Pant. एम एस धोनी के जाने के बाद दस्ताने साहा के हाथों में आए, लेकिन साहा का चोटों से भरा करियर उनकी Team India की परेशानी बना हुआ है। साहा के बाद पंत को भी कई मौकों पर आजमाया गया, लेकिन हर बार यही कहा जाता है कि साहा विकेट के पीछे भारतीय टीम के बेस्ट विकेट कीपर है, जिसकी वजह से उनका playing XI में चुनाव भी किया जाता है। लेकिन 2018-19 की ऑस्ट्रेलिया सीरीज के दौरान साहा टीम का हिस्सा नहीं थे और ऐसे में पंत को playing XI में शामिल किया गया। Rishabh Pant को सीरीज में पूरे मौके मिले, जिसमें उन्होंने अट्ठावन की बेहतरीन औसत से 350 रन बनाए।
लेकिन इसके बाद उनका प्रदर्शन लगातार गिरता ही रहा। एशिया के बाहर पंत को साहा से ऊपर मौके दिए जाते रहे हैं, जिसके पीछे ये तर्क दिया जाता है कि एशिया में स्पिन गेंदबाजी पर साहा बेहतर विकेटकीपर है। ऐसे में विदेश में पंत की बल्लेबाजी ज़्यादा काम आ सकती है। हालांकि विदेशी पिचों पर तेज गेंदबाजी पर भी बेहतरीन स्किल के विकेटकीपर की ज़रूरत पड़ती है। पिछले तीन विदेशी दौरों इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में पंत ही भारत के विकेटकीपर रहे हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ आखिरी सीरीज के लिए तो साहा पूरी तरह से फिट थे, लेकिन फिर भी Rishabh Pant को ही आजमाया गया। लेकिन Rishabh Pant की खराब फॉर्म की वजह से अब मैनेजमेंट को उन पर से विश्वास उठ रहा है। पंत ने हाल में प्रैक्टिस मैच में बेहतरीन शतक बनाया, लेकिन फिर भी टीम मैनेजमेंट ने टेस्ट के लिए साहा को ही पहली पसंद बनाए रखा। हालांकि साहा के प्रदर्शन पर नजर मारे तो उनका प्रदर्शन ऑस्ट्रेलिया में बहुत खास नहीं रहा है। ऑस्ट्रेलिया में साहा ने कुल तीन टेस्ट खेले हैं, जिसमें उन्होंने 18.5 के औसत से महज 111 रन बनाए हैं। अब देखना होगा कि वो इस सीरीज में क्या कर पाते हैं। अब बात करते हैं स्पिन डिपार्टमेंट की। एशिया की पिचों को हमेशा स्पिन फ्रेंडली माना जाता रहा है, जहां पर Team India के स्पिनर रविचंद्रन अश्विन का प्रदर्शन बेहतरीन रहा है, लेकिन विदेश में कुछ तो अश्विन का प्रदर्शन और कुछ मैनेजमेंट का भरोसा उन पर बनता नहीं दिखता। साल 2018-19 ऑस्ट्रेलिया सीरीज को ही उठा लें तो अश्विन को सीरीज के पहले मैच में इस्तेमाल किया गया। अश्विन ने छह विकेट भी निकाले, लेकिन उसके बाद बाकी बचे एक भी मैच में उन्हें मौका नहीं दिया गया। नतीजा ये रहा कि वो पूरी सीरीज में विकेट के मामले में Ravindra Jadeja से भी पीछे रहे, जबकि उस सीरीज में जडेजा ने दो मैच में कुल सात विकेट चटकाए। ऐसा भी नहीं कहा जा सकता है कि 2018-19 में विकेट पूरी तरह से पेसर्स के लिए मददगार थी, क्योंकि दूसरी ऑस्ट्रेलियाई स्पिनर नाथन लॉयन 21 विकेटों के साथ सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले स्पिनर थे। पहले टेस्ट में अश्विन को इसलिए भी playing XI में जगह मिली है क्योंकि Ravindra Jadeja पूरी तरीके से फिट नहीं है और ऑस्ट्रेलियंस स्पिन को ध्यान में रखते हुए भी विकेट तैयार कर सकते हैं। अब आगे के मैचों में टीम मैनेजमेंट उन पर कितना भरोसा दिखाती है ये भी देखने वाला होगा। अब बात करते हैं बैटिंग और बॉलिंग की। बल्लेबाजी और गेंदबाजी में भारतीय टीम बेहतरीन संयोजन के साथ उतरी है। टीम में Virat Kohli, अजिंक्य रहाणे, Cheteshwar Pujara मौजूद हैं। वहीं गेंदबाजी में बुमराह और शमी भारत का बेस्ट पेस अटैक है। बुमराह पिछले ऑस्ट्रेलिया दौरे पर 21 विकेटों के साथ सबसे सफल गेंदबाज थे, वहीं शमी भी 16 विकेटों के साथ पीछे नहीं थे। भारतीय टीम ने पिछली सीरीज में भी तीन पेसर और एक स्पिन के कॉम्बिनेशन के साथ सफलता हासिल की थी। पहले टेस्ट में भारत ने ईशांत, बुमराह, शमी के साथ अश्विन का इस्तेमाल किया तो उसे जीत मिली। वहीं जब दूसरे टेस्ट में हम बिना स्पिनर के गए तो टीम हार गई। सीरीज के तीसरे मैच में टीम फिर से तीन पेसर और एक स्पिन वाले प्लान के साथ उतरी तो जीत के साथ सीरीज भी जीत गई। जबकि आखिरी टेस्ट में हमने दो स्पिनर्स खिलाए तो मैच ड्रॉ पर खत्म हुआ। अब देखना होगा कि Virat Kohli एंड कंपनी का यह संयोजन कितना सटीक बैठता है। आपके लिए स्टोरी लाए थे विपिन। आपका इस टीम के बारे में क्या ख्याल है हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बाकी देखते रहिए The Lallantop.